जैसे आपको पता है कि अभी हम हैं Akola डिस्ट्रिक्ट court में, तो अभी हमारे साथ है M L Shah सर, जो 1993 से प्रैक्टिस में है, और उनसे हम जानकारी लेंगे कि Akola डिस्ट्रिक्ट court में Civil Side किस तरह से चलती है। तो शाह सर, पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने आपका समय दिया हमें।
Thank you. Yes sir.
अ, तो सर, हमें ये जानना है कि यहाँ पे जो सूट वगैरह फाइल होते हैं उसकी क्या प्रोसीजर है यहाँ पे फाइलिंग की?
Yes. साहब, सूट जो फाइल होते हैं खास करके Civil Side में, उसकी प्रोसीजर है कि सूट यानी plaint, Plaint means pleading, pleading जो आता है वो सीपीसी के ऑर्डर छः में, ऑर्डर छः से स्टार्ट होता है वो।
hmm, hmm. हम्म, हम्म।
तो प्लेंट जब ड्राफ्ट होती है Civil Side की, तो उसमें जो क्लाइंट्स या जिसकी केस दाखिल करना है वो जो तुम्हारे पास माहिती देता है, जो इन्फॉर्मेशन देता है, जो डॉक्यूमेंट देता है, उसको मटेरियलाइज करके उसमें legal लॉ क्या बोलता है, legal पोजीशन क्या है, वो सबका एक मिश्रण और कायदे से प्लेंट किसको बोलते हैं या कायदे से प्लेंट कोर्ट के सामने जब प्रेजेंट होंगी तो उसको कोर्ट ने कौन से ढंग से उसको समझना चाहिए कि इस प्लीडिंग प्लेंट जो है वो सीपीसी के हिसाब से ड्राफ्ट है या नहीं, वो हिसाब से प्लेंट ड्राफ्ट होती है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और फाइनल जब प्लेंट ड्राफ्ट होती है उसके बाद वो प्रेजेंट होती है कोर्ट में। उसके अंदर अगर कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आते हैं बहुत बार, जैसा जुरिडिक्शन का प्रॉब्लम है क्या, ये जो घटना बताई हुई आपने प्लेंट में समझो, ये घटना ये तुम्हारे कार्यक्षेत्र में हुई हुई है क्या, या कोई कायदे का कोई बार आता है क्या, तो वो हिसाब से सब उसका, अ, मंथन करके ऑफिस ऑब्जेक्शन अगर कुछ आता है उसके अंदर तो वो रिमूव करके उसका, अ, अ, क्या बोलते हैं, डिफेक्ट जो क्योर करना पड़ता है वो डिफेक्ट क्योर करके फिर वो प्लेंट रजिस्टर होती है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म। और प्लेंट को फाइल कहाँ, कौन, कौन से ऑफिस में करते हैं?
प्लेंट जो फाइल करते हैं, जहाँ तक Akola डिस्ट्रिक्ट court का सवाल है, यहाँ पे सिविल जज senior division is the principal court In which the plaint can be filed, and जिसको बोलते हैं अपन सिंपल दा-, सिंपल भाषा में मैंने मेरा दावा दाखिल किया, वो सीजेएसडी कोर्ट में दाखिल होता है।
okay. ओके। हम्म, हम्म, हम्म। ओके। अ, ये जहाँ पे जो इंजंक्शन एप्लीकेशन वो होता है, टेम्पररी इंजंक्शन एप्लीकेशन, तो उसको, उसको क्या नाम दिया जाता है मतलब?
यस, हाँ, आ, उसको, अ, टेम्पररी इंजंक्शन एप्लीकेशन ही बोले जाते हैं, जो सीपीसी के ऑर्डर 39 रूल 1-2 में बढ़ता है वो, क्योंकि जब तुम एप्लीकेशन सूट के साथ जब सूट के साथ जब दाखिल करते हैं तो एग्जिबिट पाँच लगते हैं उसको।
हम्म, हम्म।
और एग्जिबिट पाँच जो है, जब अपन कोर्ट के सामने जाते हैं तो कोर्ट जब पूछता है कि तुम्हारा टेम्पर इंजंक्शन एप्लीकेशन है क्या, तो अपन बोलते हैं या पार्टी या वकील ये बोलता है कि एग्जिबिट पाँच के नीचे मैंने टेम्पर इंजंक्शन एप्लीकेशन दाखिल किया हुआ है, जो order thirty nine rule one two में बैठता है।
ओके। हम्म हम्म। ओके, और उसके बाद जब कोई इंजंक्शन निकलता है तो उसको अलग एग्जिबिट गिरता है।
नहीं, उसके बाद इंजंक्शन की ऑर्डर उसके ऊपर ही पास होती है वो एग्जिबिट पे।
ओके।
अगर बहुत बार ऐसा भी होता है कि जब सूट फाइल करते हैं तब इंजंक्शन एप्लीकेशन नहीं रहता है, लेकिन जब सूट जब चलता है और कुछ ऐसी कोई अर्जेंसी आती है कि भाई अदर साइड वो प्रॉपर्टी के बारे में कुछ कम ज़्यादा करना चाहते हैं, तो उस टाइम जो एप्लीकेशन फाइल होता है तो वो अलग एग्जिबिट गिरता है उसको, और उस पर specific after hearing both the parties court can pass the order.
हाँ। हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म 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 hmm hmm Okay. Sir, ये इंजंक्शन एप्लीकेशन जो डिस्पोज ऑफ होता है here, okay, इसका अंदाजन क्या टेन्योर है dispose of होने का?
Actually CP यस, इसमें जो प्रोविजन दी हुई है
हम्म हम्म।
Thirty nine one two three four अगर पढ़ते गए तुम तो once the application is filed under order thirty nine rule one two temporary injunction, it should be decided by the court within one month from the date of filing और from the date of appearance of by other party.
hmm hmm. Filing, Correct.
इसका मैंडेट दिया हुआ है। फिर इसको ऐसे बहुत अलग-अलग, बहुत बार ऐसा होता है कि उसमें डिफेंडेंट अगर ज़्यादा होते हैं तो उसकी फिर सर्विस करने में, उनका रिप्लाई आने में बहुत बार टाइम लगता है, तो हो सकता है कि थोड़ा वन मंथ के ऊपर भी जाता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म
लेकिन टेम्पर इंजंक्शन का मतलब ही यह है कि it should be decided as early as possible.
अं, अंदाज से कितने समय में होता है? अंदाज से बोल रहा हूँ मैं।
अंदाज से अगर जो दाखिल करता है, यानी जैसा वादी दाखिल करता है, मैक्सिमम साइड से वादी दाखिल करता है थर्टी नाइन वन टू, तो वो, वो प्रेस अगर करता है जल्दी जल्दी, अगर अदर साइड भी उसमें अपेयर है तो जनरली वन मंथ और टू मंथ्स में डिसाइड होता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। डिस्पाइड हो जाता है वो। अ, सर यहाँ पे प- ये प्रेजेंटेशन की स्टाइल कैसी है? मतलब ये ऐसा सेंटर स्टिचिंग है कि टैगिंग वाला चीज़ है?
सर यहाँ पे जो स्टाइल है सर वो टैगिंग सिस्टम है, यानी जो कागज़ है उसके एक, एक दो उंगल छोड़ दिया तुमने तो वहाँ से टैगिंग करते हैं और पूरे कागज़ जो वैसे टैग होते हैं, और उसको साइड में जो है राइट हैंड पे टिकट जहाँ पे लगाते हैं, स्टैंप लगाते हैं, जो मिसले स्टैंप लगाते हैं, पाँच रुपये, दस रुपये, बीस रुपये जो भी लगते हैं, उसके साइड में उसको एग्जिबिट डाला जाता है,
हम्म हम्म। हम्म हम्म। ओके। ओके। हम्म हम्म। ओके।
सो that court को और अदर साइड को ध्यान में आए कि कौन से एग्जिबिट पे कौन से एप्लीकेशन है या कौन से डॉक्यूमेंट्स है।
हम्म। सर अभी यहाँ पे भी ए फोर वाइट में फाइलिंग चालू हुआ है?
यस सर, जैसा हाई कोर्ट का जहाँ से सर्कुलर आया है पिछले, मेरे ख्याल से पिछले दो ढाई महीने से सर्कुलर चालू हुआ, दो तीन महीने से, तब से राइट थ्रू जब से from the date of knowledge A four में चालू हो गया।
हम्म हम्म, हाँ। hmm hmm. चालू हो गया है।
अ, सर ये, अ, पेज नंबरिंग वो कैसा है यहाँ पे?
सब, अ, इसमें पेज नंबरिंग अधिकतर एक तो फ्रंट के ऊपर यानी जहाँ पे पेज चालू होता है स्टार्ट वहाँ पे करते हैं या तो फिर बॉटम में करते हैं।
हम्म, हम्म। अ, हाँ ये तो है। मैं पूछना चाहता था कि रनिंग नंबर वाला सिस्टम यहाँ पे है क्या?
नहीं, रनिंग नंबर नहीं साहब, वन टू थ्री फोर ऐसा चलता है, यानी एक पेज के पीछे टू आएगा, फिर दूसरा पेज चलेंगे वहाँ से थ्री आएगा, फिर उसके पीछे फोर, फिर फाइव सिक्स सेवन ऐसा चलेगा।
मतलब और मैं जब रिप्लाई फाइल करूँगा फॉर एग्जांपल, तो आपका समझो प्लेन दस में ख़त्म हो गया, तो मैं रिप्लाई जो फाइल करूँगा तो मेरे रिप्लाई का ग्यारह से शुरू होगा कि एक से दस होगा मेरा?
यस यस हाँ, नहीं नहीं नहीं, आपका रिप्लाई पेज आपका भले एक से दस होगा, एक से पंद्रह होगा, लेकिन वो जो रिकॉर्ड पे जो डॉक्यूमेंट दाखिल किए हुए उसके बाद ही उसका ये लगेगा, एग्जिबिट लगेगा।
हाँ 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 हम्म, हम्म, वो हम्म, हम्म, हम्म।
आपका पेज का नंबर, पेज रिप्लाई दस पेज का है, बीस पेज का है, अपार्ट फ्रॉम this वो जो कोर्ट का एग्जिबिट लगेगा वहां से वो ट्रीट, रिप्लाई ट्रीट हो जाएगा, रनिंग नंबर्स नहीं।
अच्छा, मतलब रनिंग नंबर्स नहीं है, रनिंग नंबर्स नहीं है यहाँ पे। अ, सर इंजंक्शन एप्लीकेशन जब भी मूव करने का होता है तो उसकी क्या प्रोसीजर है मतलब?
हाँ सर, इंजंक्शन एप्लीकेशन दाखिल करने का मेन पर्पस बोलो या जो कंटेम्पलेट करते हैं सीपीसी में, when the property is in danger और इन्वेस्ट, उसका जो क्राइटेरिया ये है कि कोई भी सिविल सूट जो होता है वो अधिकतर connected with maximum connected with civil rights से होता है कि अदर साइड मेरा जो राइट जो मेरे को मिले हुआ है बाय वे ऑफ डॉक्यूमेंट बोलो या बाय वे ऑफ बर्थ बोलो, वो अदर साइड उसका इनवैलिड करता है या उसको कॉन्ट्रावेन करता है, तब वो अर्जेंसी के लिए थर्टी नाइन वन टू आता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
यानी कैसा, एक फॉर एग्जाम्पल कि प्रॉपर्टी वडिलोपार्जित है, चार भाई है, उसमें एक ही भाई वो पूरी प्रॉपर्टी डिस्पोज कर रहा और जो तीन भाइयों का शेयर है वो उसमें से चले जा रहा है।
हम्म, हम्म। हम्म,
तो एक भाई अगर दावा लाता है कि भाई एंटर प्रॉपर्टी जब एंसल्ड प्रॉपर्टी है तो वो भाई को जो, जो प्रतिवादी मैंने बनाया हुआ है वो जो भाई एंटर प्रॉपर्टी बेच रहा है उसको अधिकार नहीं है, उसको बेचने का अधिकार भी है तो to the extent of his share. तो जो एंटर प्रॉपर्टी बेच रहा है देयरफॉर वो जो इंजंक्शन दो कि भाई एंटर प्रॉपर्टी बेचने का अधिकार नहीं, देयरफॉर इंजंक्शन में भी गिवन।
हम्म, हम्म। हम्म, ओके। अ, सर मुझे ये पूछना था कि फाइलिंग के लिए यहाँ पे कोई प्रोफेशनल क्लर्क्स लोग हैं क्या? सेपरेट, मतलब जो कोई वकील के साथ में जुड़े हुए नहीं है, इंडिविजुअल, जैसे हमारे यहाँ बॉम्बे में प्रोफेशनल क्लर्क्स है ऐसे।
नहीं सर, ऐसी हमारी तरफ तो ऐसी कोई अभी सिस्टम आई नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो क्लर्क है जो एडवोकेट से जुड़ा है वही फाइलिंग करता है और वो वे स्किल्ड है, वो उनको बताने की जरूरत नहीं है कि प्लेंट के बाद वकील पत्र होना, वकील पत्र के बाद रजिस्टर एड्रेस होना, रजिस्टर एड्रेस के बाद, अ, प्रोसेस होना, प्रोसेस या प्रोसेस के बाद डॉक्यूमेंट होना, उसको बोलने की जरूरत नहीं।
हम्म, हम्म। ओके। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म,
उनको अगर दे दिया कि डॉक्यूमेंट्स है, प्लेंट है, थर्टीन वन टू अर्जी है, ये वकील पत्र है, he can very well manage and file before the court of law.
do it. Okay.
सर नोटराइज प्लीडिंग्स यहाँ पे फाइल हो सकते हैं?
Yes, notarise pleading is file भी होते हैं और उसको कोर्ट भी उसको एक्सेप्ट करता है।
हाँ, क्योंकि मेनली ये क्वेश्चन मेरा रिलेटेड रहता है कि समझो कोई एक पार्टी है जो आउट ऑफ अकोला है या आउट ऑफ महाराष्ट्र है, तो वो वहाँ पे उसके स्टेट में या जहाँ भी वो लोकेटेड है वहाँ पे वो रिप्लाई वगैरह बना के they can send the copy to the Akola court and it can be taken on record.
Yes yes court taken on record. और दूसरी बात, when it is sworn before the notary, तो नोटरी एक्ट में जो जो उनको पावर दिए हुए हैं, he is he is authorise officer and therefore whatever the stated in that document can be read by the court when the document is notarized.
Hmm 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 yes hmm hmm okay sir एक सूट जो होता है उसका अंदाजन पूछ रहा हूँ because कहना बहुत डिफिकल्ट है, लेकिन एक दावा अगर दाखिल होता है तो फाइनली डिस्पोज ऑफ होने को अंदाजन कितना टाइम जाता है?
साहब ऐसा आप जो बोल रहे बराबर है, ये दीवानी दावा है
हम्म
तो बोलते हैं कि जवानी में दावा दाखिल करो और बुढ़ापे तलक चलन दो, ये भी एक जो मन है, ये जो फ्रेज है, ये कुछ हद तक सही भी है, लेकिन कुछ हद तक कभी-कभी ऐसा भी होता है कि बहुत बार दावे दाखिल होते हैं और उसको आर्बिट्रेशन अच्छा मिल गया है या उसको समझदार दोनों भी पार्टी अगर मैच्योर्ड है तो हो सकता है वो जल्दी भी निकाल हो जाए या बहुत बार कॉम्प्रोमाइज़ भी हो जाता है।
ओके। हम्म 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 हम्म
लेकिन जो एकंदरीत अभी तक का जो अनुभव है कि सिविल सूट जो है ये एक यानी फैक्ट कबूल करना पड़ेगा कि उसको टाइम कंज्यूम होता है।
हम्म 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 टाइम कंज्यूमिंग है, टाइम लगता
इसके फैक्टर्स बहुत अलग अलग है।
है, हंड्रेड परसेंट
एक तो उसमें का एक वाइटल है फैक्टर्स बताऊंगा। एक तो एज अ यानी थोड़ा स्ट्रेट बात करता हूं मैं कि कोर्ट्स के जो छुट्टी है, हॉलीडेज है, अपन अगर पूरे 365 डेज में अगर साल के काउंटिंग किया डेज में 365 डेज आते हैं साल के, तो 180 डेज ओनली कोर्ट चलता है। 180 डेज में फिर
डिफिकल्ट है,
हाईली इम्पॉसिबल है, क्योंकि फाइलिंग इतना है वो हिसाब से कोर्ट्स की एस्टेब्लिशमेंट नहीं है। जो हिसाब से फाइलिंग है, जो हिसाब से लिटिगेशन है, वो हिसाब से मेरे ख्याल से अंदाज थोड़ा ज़्यादा लगता है।
हम्म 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 लगता है। आ, सर क्या यहाँ पे इंग्लिश में प्लीडिंग्स फाइल कर सकते हैं?
सर यहाँ से मैक्सिमम यहाँ पे एक एक जो विदर्भ में जो हमारा कंसेप्ट है ये इंग्लिश प्लीडिंग का ही है।
ओके।
अगर आप मराठवाड़ा या ये उत्तर महाराष्ट्र चले जाएंगे, जलगांव, नासिक, धुलिया, तो वहाँ पे तुमको मराठी में प्लीडिंग मिलेगा।
हम्म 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 ओके।
लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा इसलिए अच्छा है इंग्लिश प्लीडिंग का कि जब हाईकोर्ट में जाता है वो रिच होता है मैटर, तो वहाँ पे इंग्लिश प्लीडिंग लगती है अल्टीमेटली।
हम्म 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 हाँ,
अगेन तुमने यहाँ पे मराठी किया तुमको ट्रांसलेट करके देना पड़ता है, तो अल्टीमेटली वो जो खर्चा है वो लिटिगेंट के आंग पे जाता है।
ट्रांसलेट करना।
तो यहाँ से अगर प्लीडिंग अगर तुम्हारे इंग्लिश में रहा तो अल्टीमेटली वो सर्टिफाइड कॉपी वहाँ पे तुम दाखिल कर सकते हैं, सो that वो खर्चा भी बचता है और स्टेशनरी भी बचती है।
हम्म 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 करेक्ट करेक्ट।
सर ऑर्डर्स पास किस में होते हैं जनरली, मराठी, इंग्लिश या कैसे पास होते हैं?
साहब कैसा है कि जो जेएमएफसी कोर्ट है,
हम्म हम्म।
इवन सीजेडी कोर्ट भी 99% जो ऑर्डर्स है, यानी ऐसा नहीं बोलूँगा कि यही कोर्ट करता है यही कोर्ट नहीं करता, लेकिन अगर समझो 25 कोर्ट से एस्टेब्लिश्ड है अकोला में, तो उसमें क्या 22 से 23 कोर्ट इंग्लिश में ऑर्डर करते हैं, फिर वो फाइनल ऑर्डर हो या शॉर्ट ऑर्डर हो।
ओके। ओके। अ, सर आपके यहाँ कोई स्पेसिफिक डे कॉन्सेप्ट है, जैसे मतलब अ, तालुका लेवल, मतलब तालुका कोर्ट में भी आप जाते रहते हो, तो समझो कोई बुधवार जाता है या कोई शुक्रवार जाता है, तो उस तरह का this is informal understanding between the bar and bench.
हो। हाँ हाँ साहब यहाँ पे बहुत जन है जो हाई कोर्ट भी जाते हैं, जैसा उनका सोमवार फिक्स है, फिर कोर्ट को मालूम रहता है कि भाई जैसा जो साहब अगर सोमवार को नहीं है तो मैटर वो ऑटोमेटिकली मंगलवार बुधवार को रखे जाता है।
हाँ जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म
किस जनों का कोई कोऑपरेटिव कोर्ट जाता है, कमिश्नर कोर्ट जाता है, तो भाई कमिश्नर अब जैसा कोऑपरेटिव कोर्ट तो अकोला आ गया है, पहले कोऑपरेटिव कोर्ट यहाँ पे नहीं था, अमरावती था, कमिश्नर कोर्ट आज भी अमरावती है, तो अमरावती वहाँ पे समझो बुधवार रखे हुआ है तो बुधवार को रहते, कोई जन आकोट जाते हैं, कोई जन वाशिम जाते हैं, किनका बुधवार रहता है, किनका गुरुवार रहता है, तो ऐसा डे भी फिक्स है, जो हिसाब से कोर्ट भी एडजस्ट करते हैं और अदर साइड भी एडजस्ट करती है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म। ओके। सर ये अ, एक मतलब बिकॉज ऑफ डिस्ट्रिक्ट के कोई हर एक डिस्ट्रिक्ट के अपने एक खास इंपॉर्टेंट फेस्टिवल होते हैं, तो उसके लिए कोई अलग छुट्टियां आपके यहाँ पे है कि आपके यहाँ का एक बड़ा फेस्टिवल है ये इसके लिए?
सब यहाँ पे हमारी जो छुट्टी, एक तो महाशिवरात्रि की छुट्टी जो है, एक वो छुट्टी है, और एक कृष्ण जन्माष्टमी, शायद कृष्ण जन्माष्टमी की छुट्टी है, महालक्ष्मी की छुट्टी, ये तीन छुट्टियाँ स्पेशली हमने अप्रूव Akola डिस्ट्रिक्ट के लिए हमने अप्रूव कर लिया हुआ है, क्योंकि जो ऑप्शन दिए हुए रहते डिस्ट्रिक्ट जज साहब को, वो नेचुरली अल्टीमेटली अकोला कंसर्न भारत को पूछते हैं कि तुम्हारे लोकल के संस क्या है।
हम्म हम्म। अच्छा। ओके। Akola okay. हम्म हम्म हम्म। करेक्ट करेक्ट करेक्ट। हम्म हम्म हम्म
यानी बहुत बार कैसा है, जैसा अकोट में नरसिंह महाराज जयंती रहती है तो अकोट सेशन कोर्ट को छुट्टी रहती है, लेकिन उस टाइम अकोला चालू रहता है।
हम्म हम्म। ओके। ओके।
जैसा वाशिम में बालाजी महोत्सव रहता है, बालाजी बालाजी महोत्सव, वहाँ पे बालाजी भगवान का मंदिर है बहुत बड़ा, जोना ओल्ड मंदिर है, तो वहाँ पे बालाजी महोत्सव रहता है, तो उस दिन वहाँ पे छुट्टी रहती है, तो उस दिन अकोला अकोला चालू रहता है।
हाँ। ओके। ओके, तो ऐसी स्पेसिफिक छुट्टियां हैं,
तो कृष्ण जन्माष्टमी अकोला जब छुट्टी रहती है तो वाशिम और अकोट चालू रहता है।
वो चालू रहता है। ओके। अ, अ, यहाँ पे प्राइवेट पार्टी कोर्ट और गवर्नमेंट पार्टी कोर्ट ऐसा कोई कॉन्सेप्ट है जो लिटिगेशन जब फाइल करते हैं हम तभी कि ये ये मतलब प्राइवेट पार्टी के वन टू थ्री कोर्ट में जाएगा और गवर्नमेंट के अगेंस्ट है तो फोर फाइव सिक्स में जाएगा, ऐसा कोई कॉन्सेप्ट है?
नहीं, ऐसा तो कोई कंसेप्ट नहीं है साहब। जैसा हमारे तरफ कंसेप्ट क्या है कि जैसा आज सूट फाइल किया, जैसा पहला समझो जोशी साहब ने सूट फाइल किया हुआ है, इनका अगर फर्स्ट कोर्ट में गया सीजेएसडी के गवर्नमेंट के खिलाफ और दूसरा सूट मैं फाइल करता हूँ तो उसका रोटेशन अगर सेकंड कोर्ट बताया हुआ तो वो सेकंड में जाएगा।
हम्म।
फिर समझो अध्यक्ष साहब ने हमारे तीसरे दिन दाखिल किया, वो थर्ड में जाएगा।
ओके।
ऐसा घूम फिर के वो राउंड चलता है, तो रोटेशन में चलता है।
अच्छा, रोटेशन में चलते रहे।
जैसा छः सीनियर डिवीजन है तो छः सीनियर डिवीजन में वो दावे जाएंगे, फिर वापस सातवां आएगा तो फर्स्ट से वापस चालू हो जाएंगे, वापस ऐसा चलेगा।
हम्म। ओके। ओके ओके ओके।
तो हाँ, और वो उसमें प्राइवेट भी कोई वही रोटेशन है जो गवर्नमेंट के लिए है।
हम्म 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 ओके। सर, कमर्शियल कोर्ट्स अपने यहाँ खुले हैं अभी?
हाँ, जस्ट खुले हैं साहब, लेकिन अभी उसको फोर्स में आने को थोड़ा सा टाइम लगेगा, क्योंकि अभी लोगों को इतनी अवेयरनेस नहीं है।
हम्म हम्म। ओके। हम्म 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 अ,
और कमर्शियल को, कोर्ट्स का ऐसा भी है कि उसके थोड़ा सा लॉ भी जो है वो थोड़ा सा है, लेकिन जब तक उसको अवेयरनेस नहीं आता तब तक वो उसके अंदर अभी लोग स्पीड पकड़ेंगे नहीं।
हम्म हम्म हम्म। हाँ, स्पीड नहीं पकड़ेगा वो।
अभी तक जैसा सिविल का चालू वैसा चल रहा है।
ओके। अ, सर, यहाँ पे एविडेंस होता है जब भी मैटर्स में, तो क्या उस एविडेंस में कोई लोकल लैंग्वेज वगैरह यहाँ की है या नेटिव लैंग्वेज है कि जो, तो ऐसी कोई लैंग्वेज यूज़ होती है?
नहीं साहब, यहाँ पे जो एविडेंस होता है right through JMFC to district court, Hindi या मराठी।
ओके।
हाँ, कोई अगर कोई एक आधा व्यक्ति बहुत रेयर ऑफ रेयर में कि जिसको हिंदी भी नहीं आती, मराठी नहीं आती, लेकिन वो बोलता है मैं इंग्लिश में हूँ, इंग्लिश में मैं क्वेश्चन अंडरस्टैंड करूंगा और इंग्लिश में जवाब दूंगा, लेकिन वो ऐसा पाँच सौ हज़ार में एक आधी बार आता है।
हम्म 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 हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
अधिकतर इंग्लिश, अधिकतर हिंदी और मराठी इसमें एविडेंस रिकॉर्ड होता है।
इस हिंदी और मराठी में एविडेंस रिकॉर्ड होता है। अ,
यानी रिकॉर्ड तो टाइम इंग्लिश में भी होता है, लेकिन जो विटनेस जो बोलता है वो हिंदी या मराठी में बोलता है।
हम्म हम्म हम्म। हिंदी या मराठी में बोलता है। तो शाह सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने आपका समय दिया और हमें जानकारी दी कि Civil Side किस तरह से Akola court में चलती है। उसके लिए आपका आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका भी धन्यवाद सर, आप इतने दूर से आए, हमको मौका दिया, आपका वैल्यूबल टाइम हमको दिया, हम एक्चुअली आभारी हैं। क्योंकि साहब आज के ज़माने में ऐसा जो लगता है, मैं बोलने को एक, एक मिनट लूँगा कि इतनी फास्ट लाइफ में इतना दूर से आके legal फ्रैटर्निटी के लिए एक अच्छे एक उपक्रम आपने निभाया है, और नि-, निभा, निभाते हुए आपने जो बताया पहले क्या थ्रू आउट हमारा इंडिया लेवल पे ये सब हमारा प्रोग्राम चालू है, ये खास करके अभिनंदनीय है और हम आपके ऋणी हैं एक्चुअली।
Thank you sir.
Thank you.
Thank you.